Hello everyone, इस question में दे रखा है कि एक police man है, जो कि jeep से चल रहा है, और उसका constant velocity, uniform velocity कितना है, V है, और एक यहां पर pocket मार है, जो कि यह रुका हुआ है अपने friend के लिए, यह इसका friend है, यह अपने friend के लिए रुका हुआ है, यानि कि V initial velocity कितना है, यहां पर 0 दे रखा है, यह बत clear है, और जब यह देखता है कि police से D distance दूर है, इसका friend आता है, और यह A acceleration से bike को भगाने लगता है, ठीक है, तो question में कहरा है कि जब माल लेते हैं कि police अगर पकर लेता है इसको, तो हमें so करना है कि police का velocity यानि कि V greater than equal to under root 2 into A into D है, यह हमें prove करना है, तो बहुत यह अच्छा सा question है, चलिए, इसको हम अच्छे से discuss करते हैं, माल लेते हैं कि यह जो है, S distance दूर जा करके police इसको पकर लेता है, यहाँ पे police पकर लेता है, तो यह distance दूर कितना है, S, clear बात है, यहाँ से यहाँ तक का distance है, माल लेते है, S है, तो यहाँ से यहाँ तक चलने में इसको कितना देर ल नहीं है clear बात है अब यहाँ पे इनिशल वैलो सिटी कितना था इसका जीरो है तो यह कितना हो जाएगा जीरो तो एस इस इकवल टू कितना जाएगा बच्चों हाफ इंटू एसलेरेशन इंटू टाइम के स्क्वेर कोई दिक्कत नहीं यहां तक अब अगर पुलिसमेन का बात करें तो यह अगर यहाँ पे पकर लेया यानि कि यहाँ पे पुलिसमेन भी है और चोड भी है clear बात यानि कि उतना ही देर में कितना डिस्टेंस चला है पुलिसमेन डी प्लस एस डिस्टेंस चला है ठीक है distance is equal to kya होता है s equal to v into t क्योंकि यहाँ पे constant velocity s का तो v into t हो जाएगा तो यहाँ पे हमें क्या है s हमें पता नहीं है s variable तो हम s को हटा देते है s is equal to कितना हो जाएगा बच्चो v t minus d आ जाएगा clear बात है हम क्या करते है यह s को इसमें जाके put करते है इसको माल लेते हैं equation 1 इसको माल लेते है equation 2 s को यहाँ जाके put कर देते हैं तो हमारे पास क्या आगया बच्चो half into a into t का square ठीक है is equal to v t minus d v t minus d और हम क्या लिख सकते है half into a into t square minus v t plus d is equal to 0 अगर यहाँ पे देखें तो हमें time में quadratic equation मिला हुआ है ठीक है quadratic equation का form क्या होता है बच्चो ax square plus bx plus c is equal to 0 जहाँ पे की x यहाँ पे alpha और beta दो value हो सकता है ठीक है यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे इसका equation का 0 क्या होगा या फिर root क्या होगा time है और time क्या होगा बच्चो हमें इसा positive होगा एक real number होगा clear बात है तो इसका हम alpha बेटे का से निकालेंगे x equal to minus b plus minus under root of b square minus 4 into ac divided by 2 यह हम लिख सकते है clear बात है तो यहाँ से हम time का value क्या लिख देंगे t is equal to कितना जाता है v यानि यहाँ पे minus b है तो minus minus plus into v ठीक है plus minus under root of b square b square कितना हो जाएगा v square minus ठीक है 2 into a into d क्योंकि यहाँ पे 4 ac है तो 4 into a कितना है इसका constant coefficient of t square तो half into a है into c d हो गया तो half half यहाँ पे cancel हो गया 2 a d आ जाएगा clear है यहाँ आप solve कर सकते हो math को थोड़ा सा कोई problem नहीं है यहाँ तक upon a अब यहाँ पे क्या concept है हमें यहाँ पे देखना होगा यह क्योंकि time है time क्या होता है हमारा यह होता है हमेशा positive और real part होता है तो हमारा यह क्या होना चीए अगर under root के अंदर का value का बात करे यह हमेशा positive होना चीए तभी time के आज आ सकेगा एक real आ सकेगा clear बात है तो यह positive होना चीए तो v square minus 2ad greater than equal to हम 0 बोल सकते हैं ठीक है या तो 0 आ जाए या तो greater than equal to तभी हमें यहाँ पे 2 value मिलेगा 2 real number मिलेगा ठीक है alpha beta 2 time मिलेगा तो negative को छाट देंगे positive को ले लेंगे या तो 0 हो जाए तो 0 में क्या होगा हमें एक ही value मिलेगा जो कि हमारा सही होगा clear बात है तो यहाँ से velocity कितना आ जाएगा velocity का square greater than equal to 2a into d और velocity v is equal to कितना जाएगा बच्चो under root of 2ad हमें क्या करना था यही so करना था clear बात है बहुत अच्छा question था इसना question फिर पूछा जा सकता है conceptual question था v greater than equal to under root 2ad clear आप लोग को